नमस्कार दोस्तों, मैं सनी शर्मा फिर से हाजिर हूँ अपने चैनल SUNNY NATH पर। स्वागत करता हूँ सभी भाइयों का। आज मैं फिर से हाजिर हूँ एक नई जानकारी से कि किन लोगों पे देवता की जो सवारी है वो जल्दी आती है, देवता किन लोगों के ऊपर जल्दी से प्रसन्न होता है, devta ki gaddi एवं shrir main parvesh। सर्वप्रथम एक निवेदन रहता है, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट हो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल पर क्लिक करना। तीन और चैनल है गुरु गोरखनाथ, शिव गोरक्ष, नौना चासी। बाकी की डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है। इंटरनेट की दुनिया में कोई मेरा गुरु है, कोई चेला, कोई गुरु नहीं है। यहाँ पे जितने भी तंत्र मंत्र अथवा आपको कोई भी जानकारी दी जाती है वो अपने ज्ञान के आधार पर दी जाती है। पूर्ण रूप से गुरु सानिध्य में और किसी जानकार के अंडर रहते हुए आपने इन मंत्रों तंत्रों का प्रयोग करना। अगर विदाउट गुरु चलते तो लेखा जोखा इसका आपका रहता है, क्योंकि मैं सनातन धर्म, हिंदू धर्म और यानी कि ना संपदा का प्रचारक हूँ तो उनका ही प्रचार करता हूँ। और सर्वप्रथम किसी के मन को ठेस पहुँचाने के लिए अथवा किसी को दुखी करने के लिए यहाँ पे वीडियो नहीं बनाए जाते हैं, सिर्फ ज्ञान देने के लिए बनाते हैं। आपने भी इन वीडियो का प्रयोग ज्ञान लेने के लिए ही करना है। तो ऐसे कौन से देवता हैं या ऐसे कौन से लोग हैं जो जल्दी प्रसन्न होते हैं, यानी कि उन लोगों के ऊपर, उन भक्तों के ऊपर जल्दी देवता भी कृपा कर देते हैं और देवता भी अथवा जो थोड़ी सी भक्ति के साथ ही प्रसन्न हो जाते हैं। और एक निवेदन हो रहा था कि यार मेरा चैनल जो यहाँ पे सबसे ज़्यादा लाइव स्ट्रीम इसी चैनल पे लेता हूँ और आप मेरे पेड ग्रुप में ऐड हो सकते हो जिसकी पर मंथ फीस साढ़े ग्यारह सौ अथवा उसके अलावा आपने दीक्षा लेनी हो कुछ भी लेना पसंद, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है। ऑनलाइन आप अगर आपने कोई भी सामग्री लेनी कुछ भी लेना, चैनल को अच्छे से फ्रोल के देख लेना अगर आप नए विजिटर हो तो। तो devta की sawari किन लोगों के ऊपर, देखो सर्वप्रथम मैं आपको बताना चाहता हूँ, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि कुल से ही कर्मकांड करते हैं, कुछ लोगों के कुल में गद्दियाँ लगती हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके ऊपर देवता की कृपा बचपन से होती है, यानी कि जैसे कि किसी पीढ़ी की सेवा जो अधूरी रह जाती है अथवा किसी ने ज़्यादा कर्म कमाया। आस्तिक और नास्तिक दो चीज़ें ही होती हैं संसार में, या तो परमात्मा नास्तिक को दिखता है जो परमात्मा के ऊपर विश्वास नहीं करता लेकिन वो फिर भी भक्ति सच्चे मन से करता है, याद करता है उसको, विश्वास नहीं करता लेकिन जब फंसता है तो सच्चे मन से याद करता है, या तो उसका देवता देवता उनको देते हैं। और जो आस्तिक जिसकी की आस्था होती है प्रभु में, जो परमात्मा को देखने के इच्छुक होते हैं अथा अथवा अपना तन मन देते हुए पूर्ण श्रद्धा के साथ और गुरु सानिध्य में जो जप करते हैं तो उनके ऊपर देवता की कृपा होती है। कुछ लोगों में सिम्टम्स होते हैं सवारी लेने के, चौकी लेने के, तो वो लोग जो नित्य कर्म की पूजा करते हैं अथवा जो एक शेड्यूल के अकॉर्डिंगली पूजा करते हैं, यानी कि जो समय चेंज नहीं करते। अगर सुबह आठ बजे बैठना है तो दस पंद्रह मिनट की शूट होती है और डेली जो नित्य कर्म में डेली पूजा करते हैं, परमात्मा को जो याद करते हैं उनके ऊपर सबसे जल्दी सवारी आती है और देवता सबसे ज़्यादा प्रसन्न होते हैं। कलयुग के दौरे में सबसे जल्दी प्रसिद्ध और सबसे जल्दी सिद्ध और सबसे ज़्यादा पूजे जाने वाले देवता जो पूजनीय हैं, उनमें से मैं आपको कुछ देवताओं के नाम बताता हूँ जो जल्दी से आपके ऊपर कृपा करते हैं, जिनमें कि अगर हम नव दुर्गा में लेते हैं तो दुर्गा माता की भी कृपा जल्दी होती है। वो कौन से मंत्र से? निवारण मंत्र से सबसे जल्दी इनकी कृपा होती है। इससे ही आपको नव दुर्गा, दस महाविद्या अथवा सरस्वती, गंगा, जमुना जितनी भी प्रकार की देवियाँ, यानी कि तैंतीस कोटि देवी देवतियों में, देवी देवताओं में जितनी भी देवियाँ हैं, उन देवियों का जो जो भी स्वरूप है, सब स्वरूपों की सिद्धि आपको एक ही मंत्र ये दिला जाता है, जिससे आपको वाक सिद्धि मिल जाती है। आपको इससे सर्वप्रथम जो है एक शक्ति मिलती है, kundalini shakti भी आपकी एक्टिवेट हो जाती है और इसी से ही आपकी गद्दी और आपकी चौकी सवारी भी खुल जाती है। अब सेकेंडली ऑप्शन आती है माँ काली कलकत्ते वाली भी इनके साथ ही चलती है। वैष्णो माता, नैना देवी, ज्वाला देवी ये भी इनके साथ, माता चिंतपूर्णी भी इनके साथ ही चलती है। यानी कि एक ही मंत्र से ही आपको सारी सिद्धियाँ मिलती हैं। तीन पिंडी और वैष्णो माता में, माता काली कलकत्ते वाली और प्रचंड और दस महाविद्या में जो सर्वप्रथम शक्तियाँ हैं उनके बीच भी इसी मंत्र के बीच में है, तो ये भी जल्दी कृपा करते हैं। उसके अलावा भैरवनाथ जी, हनुमान बाबा जी, नाथ संप्रदाय में अगर आपने नाथों की कृपा लेनी है, ये थोड़ी सी परीक्षा लेंगे, ये भी जल्दी आपके ऊपर कृपा कर देंगे, लेकिन परीक्षा लेंगे, परीक्षा में अगर आप असफल रहते हो तो इनकी कृपा डिले हो जाती है, क्योंकि इनकी परीक्षा देनी अथवा इनकी साधनाएं करनी और उस लेवल तक पहुंचना और अपने आप को उस काबिल बनाना पड़ता है, तब जाके ये देवता शरीर में प्रवेश करते हैं। तो जिन जो लोग पूजा के हर एक नियम को फॉलो करते हैं, जिसमें कि ब्रह्मचार्य होता है, टाइम पे पाबंद रहना, डेली देवता को याद करना, चाहे मन हो ना हो लेकिन भक्ति करते रहते हैं, उन लोगों के ऊपर सर्वप्रथम सबसे jaldi sawari आती है। और ये सवारी जब उन लोगों के ऊपर आती है, कुछ लोगों के वचन पूरे नहीं होते, लेकिन इन लोगों के वचन भी पूरे होते हैं, इन लोगों की कई बात भी सत्य होती है, क्योंकि इनकी आस्था देवता के प्रति पूर्ण रूप से सच्ची होती है। ये निष्भावना से जो लोग भक्ति करते हैं, जिन लोगों की कोई इच्छा ही नहीं होती है, वो सिर्फ प्रभु दर्शन के अभिलाषी और प्रभु दर्शन को देखने और प्रभु दर्शन करने के लिए जो लोग भक्ति करते हैं, उसके ऊपर देवता हमेशा ही प्रचंड रहता है, उसके ऊपर देवता हमेशा ही अपनी कृपा बनाए रखता है। और जो लोग बोलते हैं मुझे सीखना है, मुझे जन कल्याण करना है, ऐसे लोग हमेशा ही पीछे रह जाते हैं। तो उन लोगों के ऊपर देवता नहीं आएगा, क्योंकि देवता को पता है जन कल्याण करने में कई प्रकार की त्रुटियां हैं, कई प्रकार की वो बोलते हैं ना कि परीक्षा और पड़ाव आएंगे, ये पड़ाव बंदा नहीं कर पाएगा पार। तो होपफुली दी गई जानकारी स्पष्ट हो रही। चैनल को सब्सक्राइब वाले पर क्लिक करो, वीडियो जरूर शेयर करना। सो आदेश।